Undead unluck episode number 12। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि एंडी, फूको और तात्याना अनरिपेयर की लोकेशन पर ब्राजील के रियो डी जेनेरियो सिटी में पहुंच जाते हैं। उसके बाद सभी लोग अनरिपेयर को पकड़ने के लिए ब्लैक मार्केट में एक ऑक्शन में जाते हैं। वहां पर उन्हें पता चलता है कि यहाँ पर एक निगेटर को बेचा जा रहा है। आगे तात्याना छिप कर पता लगाती है और सबको बताती है कि अनरिपेयर और उसकी टीम बेचे जा रहे निगेटर को पकड़ने का प्लान बना रही है, जिस पर एंडी और फूको उसे रोकने के लिए रेडी हो जाते हैं। अब बात करते हैं इस एपिसोड की। इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि एंडी और फूको माफिया के लोगों को मारते हुए ऑक्शन में घुसने की कोशिश करने लगते हैं, जहां पर बेचे जाने वाले सामान को रखा होता है। एंडी तात्याना से ना टूटने वाली तलवार मांगता है। हमें इस तलवार का नाम कुरीकारा बताया जाता है। हम देखते हैं कि घायल हुए माफिया के लोग बाकी और लोगों को घुसपैठ के बारे में इन्फॉर्म कर देते हैं। आगे तात्याना एंडी से कहती है, तुम इस तलवार को खो मत देना, और शिप की खिड़की से एंडी को तलवार दे देती है। तलवार लेते ही एंडी उससे अपना सर काट देता है और फूको उसके सर को पकड़ लेती है। इसके बाद फूको माफिया के लोगों को चिल्लाते हुए कहती है, हम निगेटर्स तुम्हारे खेलने की चीज नहीं है, और एंडी का सर उनके सामने फेंक देती है। हम देखते हैं कि फूको के अनलक की वजह से जहां पर एंडी का सर गिरता है वो हिस्सा टूट जाता है। इससे एंडी और फूको दोनों शिप के बाहर आ जाते हैं और अनरिपेयर उन्हें देख लेता है। इसके बाद अनरिपेयर और फूको एक दूसरे को देखते हुए एक साथ कहते हैं, हम ऑक्शन में बेचे जा रहे निगेटर को तुम्हारे हवाले नहीं करेंगे। आगे एंडी खुद को हील कर लेता है और उड़ते हुए फूको के साथ शिप की छत पर लैंड हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि एंडी और फूको छत से निकलकर शिप के बेसमेंट में जाने लगते हैं, जहां पर ऑक्शन में बेचे जाने वाला सामान रखा होता है। एंडी फूको से कहता है, अनरिपेयर की टीम ने ऑक्शन शुरू होने से पहले हमला शुरू किया है। इसका मतलब वो लोग भी ऑक्शन में बेचे जाने वाले सामान को ढूंढ रहे हैं, इसीलिए हमें उनसे पहले वहां तक पहुंचना होगा। हो सकता है कि हमें उनसे लड़ना भी पड़े, इसीलिए हमें इसके लिए भी रेडी रहना चाहिए। आगे सीढ़ियों से उतरते हुए एंडी को बहुत सारे डायनामाइट दिखाई देते हैं। जैसे ही एंडी उनके पास पहुंचता है, एक बहुत बड़ा विस्फोट हो जाता है। अगले सीन में हम शिप के बेसमेंट की तरफ शिफ्ट होते हैं। डायनामाइट का विस्फोट इतनी तेज होता है कि इससे पूरा शिप हिल जाता है। इसका फायदा उठाकर एक लड़का माफिया के पास से चाबी चुरा लेता है और अपनी जेल का ताला खोलकर भागने लगता है, पर माफिया का आदमी उसे देख लेता है। इसके बाद माफिया के आदमी उसे रुकने के लिए कहता है। वो लड़का माफिया के आदमी से बचने के लिए अपनी पावर यूज करता है, जिससे वो आदमी वहीं रुक जाता है। आगे वो लड़का जैसे ही फिर से भागने की कोशिश करता है, उसकी पावर्स आदमी से हट जाती है और आदमी अपनी गन निकाल लेता है। इससे वो लड़का डर जाता है और फिर से अपनी पावर्स यूज करता है और आदमी फिर से वहीं रुक जाता है। वो लड़का सोचता है, अगर मैंने फिर से भागने की कोशिश की तो ये मुझे गोली मार देगा, अब मैं क्या करूं? मुझे पता था कि मेरे पास सीक्रेट पावर्स हैं, इसीलिए मैंने हमेशा उन्हें छुपा कर रखा था, फिर भी पता नहीं मैं यहाँ कैसे फंस गया। इसके बाद हमें उस लड़के का पास्ट दिखाया जाता है। हमें उस लड़के का नाम चिकारा बताया जाता है। अभी से कुछ दिन पहले जब चिकारा अपने स्कूल जाता है तो उसे पता चलता है कि अचानक से सभी दोस्त इंग्लिश में बात कर रहे हैं और उसके आसपास की सभी चीजें भी केवल इंग्लिश में ही होती हैं, जबकि उसे ये लैंग्वेज आती नहीं है। इसकी वजह से वो लड़का बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। तभी वहां पर माफिया के लोग आ जाते हैं और उसे पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं। अगली सीन में हम प्रेजेंट में वापस आ जाते हैं। चिकारा सोचता है, स्कूल वाले दिन के बाद मुझे सीधा एक जेल में बंद कर दिया गया था, जैसे मैं कोई जानवर हूँ। अब ये पहलवान जैसा दिखने वाला आदमी मुझ पर बंदूक ताने खड़ा हुआ है और इस रूम में भी बहुत ही ज्यादा अजीब अजीब जानवर कैद हैं। ये चीजें सोचकर चिकारा और ज्यादा डर जाता है। डर की वजह से चिकारा कांपने लगता है। इससे उसकी पावर्स काम करना बंद कर देती हैं और माफिया का आदमी फ्री हो जाता है। माफिया का आदमी चिकारा को जान से नहीं मारना चाहता, क्योंकि ऑक्शन में चिकारा की अच्छी कीमत मिलेगी, इसीलिए वो चिकारा के पैर पर गोली मारने के लिए गन आगे करता है। तभी वहां पर अनरिपेयर की टीम आ जाती है जो उस माफिया के आदमी को मार देती है। आगे अनरिपेयर चिकारा से कहता है, तुम तो एक एक्सटर्नल टाइप के निगेटर हो, तुम्हारी पावर देखने से लगता है कि जब तक तुम खुद मूव नहीं करते हो तब तक तुम अपने सामने की सभी चीजों को रोक सकते हो। मुझे तुम्हारे जैसे ही निगेटर की जरूरत थी, इसीलिए मैं कभी भी यूनियन को तुम्हें ले जाने नहीं दूंगा। अनरिपेयर की बातें चिकारा को समझ नहीं आ रही होती, क्योंकि अनरिपेयर इंग्लिश में बात कर रहा होता है। चिकारा सोचता है, आखिर ये लोग कौन है, क्या ये मुझे बचाने के लिए आए हैं? चिकारा की भाषा सुनकर अनरिपेयर लातला से पूछता है कि आखिर ये कौन है और ये कौन सी लैंग्वेज यूज कर रहा है। इस पर लातला अनरिपेयर को बताती है, ये तो बड़ा ही चूतिया क्वेश्चन है, ये जापानीज बोल रहा है पर ये मुझे आती नहीं है। अनरिपेयर कहता है कि ये तो बहुत ही बुरा हुआ, मैं तो खुद इससे इसकी पावर्स के बारे में पूछना चाहता था। हम आगे देखते हैं कि अनरिपेयर की टीम का आदमी रिप अपनी मशीन गन निकाल लेता है और कहता है, मैं तुम्हें अपनी गन से शूट करने वाला हूँ, अगर तुम मरना नहीं चाहते हो तो तुम्हें अपनी पावर्स यूज करनी होगी। अनरिपेयर भी रिप का साथ देता हुआ कहता है, अगर ये निगेटर अपनी मर्जी से अपनी पावर को यूज नहीं कर सकता है तो फिर ये हमारे किसी काम का नहीं है। वैसे भी अगर ये मर गया तो इसकी पावर किसी दूसरे इंसान पर चली जाएगी। अनरिपेयर की बातें सुनकर चिकारा बहुत ही ज्यादा डर जाता है और सोचता है, आखिर मैं अपनी पावर्स को कैसे यूज करूं? अगर मेरे पास ये पावर्स नहीं होती तो मैं अपने परिवार के साथ सुखी चैन से जी रहा होता। इसके बाद चिकारा अपने माता-पिता से माफी मांगने लगता है। आगे रिप चिकारा पर लगातार गोलियों की बरसात कर देता है। रिप को लगता है कि उसने चिकारा को मार दिया है, पर हम देखते हैं कि एंडी सही समय पर वहां पहुंच जाता है और चिकारा को बचा लेता है।
एंडी चिकारा के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। इससे सभी गोलियां केवल एंडी को ही जाकर लगती हैं। इसके बाद ऊपर से फूको सीधा एंडी की बाहों में गिर जाती है। फूको जाकर चिकारा से उसका हालचाल पूछती है और उसे यूनियन की रेड टाई पहनने देती है, जिससे उसे इंग्लिश समझ आने लगती है। आगे एंडी तातियाना को भी हेल्प करने के लिए बेसमेंट में बुला लेता है। इसके बाद एंडी अनरिपेयर की टीम को समझने लगता है। एंडी रिप की तरफ देखता है और कहता है, इसके हाथ में एक मशीन गन है, पर मुझे कोई भी गोली नहीं दिखाई दे रही। आखिर ये गन कैसे यूज कर रहा था? इसके बाद एंडी हुडी वाले आदमी की तरफ देखकर सोचता है, ये एक मार्शल आर्टिस्ट है, मैं इसे देखकर कह सकता हूँ कि ये बहुत ही ज्यादा ताकतवर है। इसके बाद एंडी लातला की तरफ देखते हुए कहता है, जरूर ये बस सपोर्ट करने के लिए आई होगी, इसके पास कोई भी हथियार नहीं है, शायद इसके पास हम लोग को रोकने की पावर हो सकती है। एंडी ये सब सोच ही रहा होता है, तभी अनरिपेयर स्पीड से जाकर एंडी का गला काट देता है। अनरिपेयर कहता है, तुम्हारी पावर्स क्या है? वैसे तुम्हारी गर्दन पर जो मैंने कट लगाया है वो कभी भी हील नहीं होगा जब तक मैं जिंदा हूँ। आगे एंडी खुद की गर्दन काट कर खुद को हील करने की कोशिश करता है, पर एंडी का हाथ उसकी गर्दन तक पहुंच नहीं पाता। ये देखकर अनरिपेयर कहता है, मुझे ये नहीं पता कि तुम्हारी क्या क्या पावर्स हैं, पर अगर तुम्हारे गर्दन कटने से मेरा दिया हुआ कट हील हो सकता है तो ये काम नहीं करने वाला। मेरी पावर मेरे दिए हुए कट को हील करने वाली सभी पावर्स को रोक देती हैं, इसीलिए तुम्हारा खेल अब खत्म हो चुका है। हम देखते हैं कि एंडी फूको की तरफ इशारा करता है। अनरिपेयर आगे एंडी से कहता है, क्या तुम लोग यूनियन के साथ हो? अगर ऐसा है तो मैंने इस नेगेटर को पहले देखा था, इसीलिए मैं तुम्हें इस नेगेटर को ले जाने नहीं दूंगा। हमें इस नेगेटर की पावर्स की जरूरत है। ये नेगेटर बहुत ही ज्यादा डरपोक है, इसीलिए हम इसे मार देंगे और जिसके पास भी इसकी पावर जाएगी उसे पकड़ लेंगे। ये सुनकर चिकारा डर जाता है। आगे अनरिपेयर कहता है, तुम लोगों की वजह से सबकी लैंग्वेज चेंज हो गई है, इससे निगेटर्स को ढूंढना और भी आसान हो गया है, इसीलिए तुम लोगों का शुक्रिया। हम आगे देखते हैं कि फूको एंडी की पीठ पर बैठ जाती है और एंडी हमला करने के लिए अनरिपेयर की तरफ बढ़ता है। एंडी की गर्दन के जिस तरफ कट लगा होता है, फूको उसकी तरफ ही एंडी की गर्दन काट देती है। ये देखकर अनरिपेयर चौंक जाता है कि आखिर ये दोनों कौन है। इसके बाद एंडी अनरिपेयर से कहता है, मुझे एक चीज तो क्लियर हो गई है, तुम यूनियन के इलेवेंथ मेंबर तो नहीं बन सकते हो। ऐसा बोलकर एंडी अपने सर से अनरिपेयर के मुंह पर हमला करता है। इससे अनरिपेयर की नाक टेढ़ी हो जाती है। तभी वहां पर तात्याना आ जाती है और रिप और फैंग को पकड़ लेती है। ये देखकर चिकारा और भी ज्यादा डर जाता है और कहता है, आखिर अब ये कौन है? तात्याना फूको और एंडी से कहती है, मैं इन दोनों को संभाल लूंगी, तुम बाकी दोनों को देख लेना। ये सुनकर एंडी खुश हो जाता है और अपनी तलवार से अनरिपेयर पर हमला कर देता है, पर अनरिपेयर बड़ी ही तेजी से एंडी से बचते हुए उसके दोनों हाथ काट देता है। आगे अनरिपेयर एंडी की तलवार की स्पीड की तारीफ करता है। इसके बाद एंडी अपनी तलवार के पास जमीन पर बैठने लगता है। इसे देखकर अनरिपेयर कहता है, अगर तुम खुद को हील करने की कोशिश कर रहे हो तो यह बेकार है। हम देखते हैं कि एंडी अपनी तलवार से अपनी दोनों फोर आर्म्स काट लेता है और उनसे अनरिपेयर पर हमला करता है। एंडी अपने हाथों को काट पाता है, ये देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं। आगे अनरिपेयर को बचाने के लिए लातला उसके सामने आ जाती है। इससे एंडी के फोर आर्म्स लातला से रिफ्लेक्ट होकर दूर निकल जाते हैं। ये देखकर एंडी सोचता है, जरूर ये लातला की पावर से हुआ है। एंडी के इस हमले को देखकर अनरिपेयर उससे इम्प्रेस हो जाता है और कहता है, तुम इतने ज्यादा टैलेंटेड हो, फिर तुम अपना टाइम यूनियन के साथ क्यों बर्बाद कर रहे हो? तुम्हें तो हमारे साथ काम करना चाहिए। इसके बाद अनरिपेयर लातला को उसकी नाक ठीक करने के लिए कहता है। आगे अनरिपेयर एंडी से कहता है, तुमने ऐसा दिखाया कि तुम खुद को हील करने वाले हो, पर असल में तुम मुझ पर हमला करने वाले थे। इसी वजह से मेरे पावर ने तुम्हारे ऊपर काम नहीं किया। तुम्हारी पावर्स बहुत ही ज्यादा अच्छी हैं, तुम्हें हमारे साथ काम करना चाहिए। ये सुन के एंडी कहता है, मुझे तुम्हारे साथ कोई काम नहीं करना। जब मैंने तुम्हारी पावर्स के बारे में सुना था तब मैं उसमें थोड़ा सा इंटरेस्टेड था, पर तुम्हारी पावर मुझे मारने के लिए काफी नहीं है, इसीलिए मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता कि तुम लोग क्या करना चाहते हो। ये सुनकर अनरिपेयर कहता है, हम्म, ये तो बहुत ही बुरी बात है, पर क्या कर सकते हैं। इसके बाद अनरिपेयर फूको से पूछता है, क्या तुम हमारे साथ काम करोगी? तुमने एक पल भी ना सोचे सीधा एंडी की गर्दन काट दी थी, पर तुम्हारे साथ जो दूसरा निगेटर है वो ऐसा कभी भी नहीं कर सकता है। वो तो इतना डरपोक है कि अपनी पावर्स को भी यूज नहीं कर सकता। इसकी पावर्स बहुत ही ज्यादा अच्छी है, पर ये निगेटर चूतिया है, इसीलिए हम इसे मार देंगे। ये सुनकर चिकारा कहता है, आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? इसके बाद अनरिपेयर कहता है, हमारा एम अपनी टीम में केवल स्ट्रांग लोगों को हासिल करना है, जिससे हम लोग पूरी दुनिया को बता सकें कि असली बॉस कौन है। एक बार हम स्ट्रांग लोगों को इकट्ठा कर ले, फिर हम दूसरे देशों पर कब्जा कर लेंगे। अनरिपेयर की बात सुनकर फूको कहती है, आखिर तुम ये क्यों करना चाहते हो? पूरी दुनिया ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ये तो केवल भगवान की गलती है जिसने हमें ऐसा बनाया है। हम देखते हैं कि एंडी अनरिपेयर पर फिर से हमला करने के लिए जाने लगता है। आगे अनरिपेयर फूको की बात का जवाब देते हुए कहता है, तो इसीलिए तुम लोग भगवान को मारना चाहते हो, पर मेरे पास ऐसी फालतू चीजों के लिए समय नहीं है और हम इसके लिए खुद को जोखिम में क्यों डालें। आगे एंडी अपने हाथ से तलवार को निकाल कर लातला पर हमला करता है, पर हम देखते हैं कि तलवार लातला को छू तक नहीं पाती, पर एंडी के हाथ से निकला हुआ खून लातला के ऊपर गिर जाता है। ये देखकर लातला बहुत ही ज्यादा चढ़ जाती है। ये चीज देखकर एंडी सोचता है कि लातला की पावर्स हर तरह के हमले को रोक सकती हैं। इसके बाद अनरिपेयर कहता है, अब बहुत हो गया, मेरे पास खराब करने के लिए इतना ज्यादा समय नहीं है। आगे अनरिपेयर चिकारा से कहता है, बेगी बिल्ली, अब तुम्हारा मरने का समय आ गया है। मैं आशा करता हूँ कि जिसके पास भी तुम्हारी पावर्स जाएंगी वो तुम्हारी तरह डरपोक नहीं होगा। ऐसा बोलकर अनरिपेयर अपना एक चाकू चिकारा की तरफ फेंक कर मारता है। एंडी उसे बचाने के लिए चिकारा के सामने कूद जाता है, पर अनरिपेयर का चाकू एंडी के हाथों को चीरता हुआ आगे निकल जाता है। एंडी फूको से उससे दूर रहने के लिए भी कहता है, पर फूको बीच में आ जाती है। इससे चाकू चिकारा को लगने की जगह फूको को लग जाता है। ये देखकर अनरिपेयर कहता है, एंडी की वजह से चाकू की स्पीड धीमी हो गई थी, इसकी वजह से चाकू ज्यादा अंदर तक नहीं गया, इसीलिए फूको मैक्स एक घंटे तक जिंदा रह सकती है। अब तो ये भी बेकार हो गई। हम देखते हैं कि एंडी अपने माथे से कार्ड हटाने वाला होता है। फूको हंसते हुए एंडी को समझाती है कि तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। मुझे माफ कर दो कि मैं बीच में आ गई थी, पर तुम्हारी वजह से ये कट ज्यादा गहरा नहीं हुआ है। हम देखते हैं कि फूको का खून धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाता है। एंडी सोच में पड़ जाता है कि आखिर वो कार्ड को निकाले या ना निकाले। फूको एंडी से कहती है कि चिंता करने की कोई बात नहीं है, तुम्हें विक्टर को लाने की जरूरत नहीं है। आगे थोड़ा सोचते हुए एंडी कहता है ठीक है। आगे एंडी कहता है कि मैं इसे मार दूंगा, उसके बाद तुम ठीक हो जाओगी। हम आगे देखते हैं कि बहुत सारे माफिया के लोग सभी को घेर लेते हैं। अनरिपेयर एंडी से कहता है हमारा समय पूरा हो चुका है, मैं इस नेगेटर को पकड़ना चाहता था, पर इसके बदले में मैंने एक यूनियन के मेंबर को खत्म कर दिया है। आज के लिए इतना काफी है, अभी के लिए हम चलते हैं, फिर मिलेंगे हीरोज। ऐसा बोलकर अनरिपेयर वहां से जाने लगता है। आगे एंडी सोच में पड़ जाता है कि अगर मैं हिला तो माफिया के मेंबर्स गोली चलाने लग जाएंगे, इससे फूको को हर्ट हो सकता है, और अगर मैं नहीं हिला तो अनरिपेयर यहाँ से भाग जाएगा। आखिर मैं क्या करूं, मुझे एक प्लान की जरूरत है। हम देखते हैं कि चिकारा अपने कोट को निकाल कर फूको के कट को कवर कर देता है और कहता है कि मुझे माफ कर देना, मुझे नहीं पता था कि कट को कैसे हील कर सकते हैं। इस पर एंडी कहता है फूको भी तुम्हारी तरह एक नेगेटर है, अगर तुमने इसे नंगे हाथों से छुआ तो तुम्हारी मौत भी हो सकती है। इस पर चिकारा फूको से थोड़ा दूर हो जाता है और डरते हुए माफिया के लोगों से कहता है लड़की को चोट लगी है और इसका बहुत ज्यादा खून बह रहा है, इसे एक डॉक्टर की जरूरत है, तुम लोगों को मुझसे मतलब है, इसीलिए इसे जाने दो। ये सुनकर माफिया के लोग कहते हैं हमें इससे घंटा फर्क नहीं पड़ता, और चिकारा की तरफ एक गोली चला देते हैं। हम देखते हैं कि चिकारा अपने हाथ पर बंधे हुए हेयर बैंड को देखकर अपनी माँ को याद करने लगता है। चिकारा अपनी माँ के आखिरी शब्द याद करता है। चिकारा की माँ उससे कहती है तुम अपने जीवन में बहुत सारे लोगों से मिलोगे, जो भी लोग तुम्हें थोड़ी सी भी दया दिखाएंगे तुम उन लोगों को अपने पास संभाल कर रखना। जब वो लोग मुसीबत में हो तो तुम एक सेकंड के लिए सोचना और फिर अपनी पावर का यूज करके उन्हें बचा लेना। हम आगे देखते हैं कि माफिया के लोग चिकारा से कहते हैं हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता है, हम तुम दोनों को मार देंगे। ऐसा बोलकर माफिया के लोग बहुत सारी गोलियां शूट करने लगते हैं। चिकारा याद करता है कि उसकी माँ ने कहा था अगर तुम अपने दोस्तों को बचा लेते हो तो वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे। ये सोचकर चिकारा बहुत तेज चिल्लाता है। उसके बाद सारी गोलियां और माफिया के लोग स्टैचू बन जाते हैं। हमें चिकारा की पावर्स का नाम अनमूव बताया जाता है। एंडी चिकारा की पावर को देखकर चौंक जाता है। आगे चिकारा कहता है ये सब मेरी वजह से हुआ है, इसी वजह से फूको को चोट लग गई है। अगर मेरी पावर थोड़ी भी काम में आ गई तो मैं कसम खाता हूँ कि आज के बाद कभी भी नहीं डरूंगा। अगर मैं ऐसा करूं तो क्या हम फूको को बचा सकते हैं? इस पर एंडी चिकारा को बहुत ज्यादा पसंद करने लगता है और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म हो जाता है। दोस्तों बताइए आपको एपिसोड कैसा लगा और कौन सा पार्ट आपको पसंद आया है, कमेंट जरूर करें।